एमसी शिमला के वार्डों के पुनर्सीमांकन को लेकर हाई कोर्ट में दायर याचिका पर निर्णय आने के बाद कांग्रेस ने बीजेपी सरकार पर हमला तेज कर दिया है। कांग्रेस विधायक विक्रमादित्य सिंह ने हाई कोर्ट के आदेश का स्वागत किया है। उन्होंने सरकार पर राजनीतिक मंशा को एमसी शिमला के वार्डों का पुनर्सीमांकन करने के आरोप लगाए हैं और अन्य वार्डों को लेकर भी हाईकोर्ट जाने की बात कही है। शिमला में पत्रकारों को संबोधित करते हुए कांग्रेस विधायक विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि वार्डों का पुनर्सीमांकन सही ढंग से नहीं हुआ था। भाजपा समर्थित जो वार्ड है उन्हें बढ़ाया गया है। विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि ये सब मंत्री सुरेश भारद्वाज के इशारे पर हो रहा है। उनकी राजनीतिक विकेट गिरने वाली है, जिसके लिए अधिकारियों के साथ मिलकर गलत सीमांकन किया गया। विक्रमादित्य सिंह ने अधिकारियों को भी चेतावनी देते हुए कहा कि जो अधिकारी राजनीतिक आकाओं को खुश करने के लिए अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर काम कर रहे हैं, कांग्रेस की सरकार बनने पर उनकी जांच होगी और उचित कार्रवाई भी की जाएगी।
अभी जो ये हाई कोर्ट का ऑर्डर आया है, ये मात्र तीन वार्ड्स के संदर्भ में आया है और जो हमको जानकारी है, जो हमने अलग अलग वार्ड्स में वहाँ के हमारे जो कार्यकर्ता है, वहाँ के लोग हैं, उनसे बात करी है, तो ये धांधली केवल तीन वार्ड में नहीं हुई है। हालांकि याचिका केवल तीन वार्ड्स की हुई है, मगर अगर और भी इलाकों से इसकी याचिका जाती तो हर वार्ड के ऊपर ये डिलिमिटेशन का प्रोसेस जो है वो खारिज होनी थी। तो अब क्योंकि ये प्रोसेस अभी हाई कोर्ट का ऑर्डर आया है, अब ये केवल तीन वार्ड के मुतलक आया है या पूरे के पूरे इकतालीस वार्ड के मुतलक आया है, ये चीज़ हमको अभी देखनी है। और अगर ये केवल तीन वार्ड के मुतलक आया है तो आने वाले समय में और वार्ड्स में भी जो इस तरीके की धांधली भाजपा ने करी है उसके खिलाफ हम जो है हाई कोर्ट में आने वाले समय में जाएंगे, क्योंकि जैसा मैं कह रहा हूँ कि ये केवल तीन वार्ड तक ही सीमित नहीं है। उन्होंने हर वार्ड में अपने लोगों को आगे लाने के लिए लोकतांत्रिक प्रणाली की धज्जियां उड़ाई है और इस इस प्रकरण के खिलाफ हम जो है ज़मीन स्तर पे जाएंगे, सबसे संपर्क साधेंगे और जहाँ जहाँ भी हमको लगता है कि इस तरीके की धांधलियाँ हुई है, आने वाले समय में नियर फ्यूचर में हम इसके खिलाफ जो है वो हाई कोर्ट के अंदर याचिका उन लोगों से दायर करवाएंगे और इसका जो है परिणाम जो है वो जनता के सामने जल्द आएगा। मंशा इसमें यह है केवल कि इन्होंने अपनी राजनीतिक रोटियां सेकनी है और ख़ास करके मैं गुरेज नहीं करूंगा, ये सारा का सारा किया धरा जो है वो माननीय मंत्री जी का है, श्री सुरेश भारद्वाज जी। उनकी रहनुमाई में ये सब चीज़ें यहाँ पर हुई है, क्योंकि उनको ये चीज़ दिख रही है कि मेरी जो है राजनीतिक विकेट जो है वो जल्दी उड़ने वाली है और उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने सारा का सारा जो है ये ताना बुना जो है वो डिप्टी कमिश्नर शिमला के साथ बुना है। और मैं गुरेज नहीं कहूँगा करने में कि डिप्टी कमिश्नर अपने मैंडेट जो उनका एक आधिकारिक रूप से मैंडेट है उससे आगे जाकर उन्होंने जो है अपने राजनीतिक आकाओं की इच्छा को जो पूरा करने का ये प्रयास किया है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
शिमला से N1 Live के लिए योगराज शर्मा की रिपोर्ट।